हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक सबसे best zero balance bank account के बारे में बताने जा रहा हूं, जिसमें कि आप चाहें तो यहां पर आप अपने लिए भी अकाउंट ओपन कर सकते हैं। ये जो बैंक है यहां पर 3 in 1 account की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। यहाँ पर आपको इस बैंक अकाउंट में इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक की ओर से भी सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है, niyo की ओर से भी सर्विसेज मिलती है। एंड साथ ही अगर आप म्यूचुअल फंड एंड इन्वेस्टमेंट में यहाँ पर इंटरेस्ट रखते होंगे तो सभी फैसिलिटी इस अकाउंट के अंदर भी देखने को मिल जाती है। ये जो अकाउंट है यहाँ पर इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक और niyo के बीच में पार्टनरशिप होकर के ओपन होता है। इस अकाउंट के अंदर यहाँ पर आपको एक वीजा का डेबिट कार्ड प्रोवाइड किया जाता है, जो कि वीजा प्लेटिनम डेबिट कार्ड इस अकाउंट के अंदर बैंक की ओर से इशू किया जाता है, जो कि यहाँ पर आपको वर्चुअल एंड फिजिकल दोनों टाइप से कार्ड देखने को मिल जाता है। जब आप KYC complete कर लेंगे, ऑटोमेटिक आपके जो भी कम्युनिकेशन एड्रेस होगा उस पर यहाँ पर आपका जो डेबिट कार्ड है वो आ जाता है। इस अकाउंट के अंदर यहाँ पर आपको नेट बैंकिंग की फैसिलिटी मिलती है। मोबाइल बैंकिंग में आप यहाँ पर इक्विटास बैंक की मोबाइल बैंकिंग का यूज कर सकते हैं या फिर niyo x app का भी यूज कर सकते हैं, जिसके थ्रू आपका अकाउंट ओपन होता है। साथ ही इस अकाउंट के अंदर और भी एक्स्ट्रा में काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है, जैसे कि ईमेल पर monthly statement and other facilities में यहाँ पर आपको SMS alert भी प्रोवाइड किया जाता है। ये जो अकाउंट है एक जीरो बैलेंस अकाउंट है, तो कोई भी आपसे मेंटेनेंस चार्ज नहीं लिया जाता है। मैं इस अकाउंट का यूज काफ़ी ज़्यादा दिनों से अभी कर रहा हूँ, जो कि 2-3 महीना हो चुका है, बट यहाँ पर हमारे से एक भी रुपये चार्ज नहीं लिया गया है, चाहे अगर हम डेबिट कार्ड की बात कर लें या फिर कोई भी चार्ज के रूप में एक भी रुपये मेरे अकाउंट से नहीं कटा है। तो काफ़ी ज़्यादा एक बेस्ट सेविंग अकाउंट है, आप इसकी तरफ जा सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर कैशबैक ज़्यादा चाहिए तो इस अकाउंट में भी आपको कैशबैक भी देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे को भी काफ़ी ज़्यादा कैशबैक इस अकाउंट के अंदर देखने को मिल चुका है। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैंने आपको प्रोसीजर बताया है कि कैसे यहाँ पर niyo x Equitas bank account में अपने लिए एक ऑनलाइन अकाउंट ओपन किया जाता है, जो कि एक जीरो बैलेंस अकाउंट है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। चलिए हम अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले यहाँ पर आप प्ले स्टोर से niyo x app को इंस्टॉल कर लेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने Account Opening Link आपके लिए प्रोवाइड कर दिया है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे आपको भेज दिया जाएगा। अब यहाँ पर आपको इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। इसी ऐप के थ्रू आपका यहाँ पर अकाउंट ओपन होता है। तो ऐप इंस्टॉल कर लेने के बाद सिंपली आपको ओपन के बटन पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर को फिल कर देना है, जो भी मोबाइल नंबर अपने बैंक अकाउंट के साथ लिंक करना चाहते हैं। Then नीचे आपको नेक्स्ट का बटन मिलेगा, नेक्स्ट करेंगे। आपने जो मोबाइल नंबर एंटर किया है उस पर एक OTP आता है, OTP को आपको सिंपली फिल कर देना है। एंड नीचे की साइड में यहाँ पर आपको वेरीफाई का बटन मिलता है, तो आप वेरीफाई कर देंगे। हमारा जो OTP था ऑटोमेटिक फिल यहाँ पर हो चुका है। अब यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा जिसमें कि बताया जाएगा कि यहाँ पर आप जीमेल का यूज कर सकते हैं या फिर आप अनदर ईमेल आईडी को भी एंटर कर सकते हैं। हम यहाँ पर जीमेल का ही यूज करेंगे, उस पर हमने क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पर हमारी कंप्लीट जीमेल शो हो गई है एंड then next ऐसा इंटरफेस देखने को मिल गया है। बताया जाता है कि एक 2 in 1 account, start my Niyo money account creation पर क्लिक करेंगे, जो कि सबसे पहले यही होगा।
एंड यहाँ पर इनकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन आती है जिसको आप रीड करेंगे, then टिक करेंगे टर्म्स एंड कंडीशन को एंड नीचे के साइड में I accept के बटन पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस सभी डिटेल को फिल करके नेक्स्ट करेंगे, अब यहाँ पर आपको अपनी पैन कार्ड की जो नंबर है जिसको हम लोग परमानेंट अकाउंट नंबर बोलते हैं उसको यहाँ पर आपको फिल कर देना है। एंड नीचे आपको कंटिन्यू का बटन मिलेगा, आपको सिंपली कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देनी है। अब यहाँ पर आपकी जो पैन कार्ड की होल्डर है उनका यहाँ पर पैन कार्ड होल्डर का नेम शो हो जाता है। Then यहाँ पर पूछा जाता है कि अगर आपका यहाँ पर नेम शो हो रहा है तो यस this is मी पर क्लिक करेंगे, वरना यहाँ पर आप अदर ऑप्शन पर जा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिला है। सो आपको यहाँ पर अपनी सेल्यूटेशन को सेलेक्ट करनी है, जिसमें कि फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आपके नेम के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपका टाइटल शो कर दिया जाता है। Then नीचे के साइड में यहाँ पर आपका first name last name show कर दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ आ जाता है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक स्क्रॉलर बार मिल जाता है, जिसकी मदद से यहाँ पर आप इसको चेंज करके DOB को यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। Then यहाँ पर आपको कंफर्म का बटन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। Then यहाँ पर आपको प्लेस ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अपने जो भी जिस भी जगह पर आपका जन्म हुआ था उस प्लेस को यहाँ पर आप टाइप कर देंगे। नहीं आ रहा है तो आप अदर वाले ऑप्शन पर भी जा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको सिंपली एक नेक्स्ट का बटन मिलेगा, आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देनी है। जब आप नेक्स्ट कर देंगे तो यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। बताया जा रहा है कि अब यहाँ पर आपको अपनी जो सिग्नेचर है इसको सबमिट करनी है। तो कैसे सबमिट करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। नीचे के साइड में यहाँ पर आपको अपलोड सिग्नेचर का बटन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। लेकिन उससे पहले बताया जाता है कि जो भी आपकी सिग्नेचर की फाइल होगी 2 MB से कम होनी चाहिए, JPG या फिर PNG form में हो सकती है, इससे कोई मायने नहीं रखता है, तो ध्यान रखिएगा। अगर ज़्यादा हो रहा है उसके फाइल तो यहाँ पर आप कोई कंप्रेसर ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। Then यहाँ पर मैं चलिए अपने यहाँ पर सिग्नेचर को अपलोड कर दिया हूँ। अब सिंपली यहाँ पर आप चाहें तो इसको एडिट कर सकते हैं। चलिए हम इसको अभी कंफर्म के बटन पर क्लिक करके एंड कंफर्म कर देते हैं। और वीडियो अगर आपको अभी तक पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। अभी ये जो पेज है थोड़ा बहुत रिलोड ले रहा है। अभी हमारे सिग्नेचर को यहाँ पर इनके अकाउंट के साथ क्रिएट किया जा रहा है जो कि मैच किया जाता है। अब यहाँ पर हमारा जो न्यू मनी का अकाउंट था ये सक्सेसफुली तरीके से क्रिएट हो चुका है। एंड अब यहाँ पर हमको सेविंग अकाउंट क्रिएट करना है, तो सिंपली यहाँ पर आपको नीचे की साइड में continue to saving account creation का एक बटन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर इनकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन आती है, इसको भी आप पूरी तरह से एक बार रीड कर लीजिएगा, then आप टिक आउट कर देंगे। बताया जाता है कि एक eKYC account है तो 12 मंथ तक ही वैलिड रहेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। बाद में यहाँ पर आप इसके अकाउंट की फुल KYC करा सकते हैं ब्रांच में जा करके, या फिर आप ऑनलाइन ही KYC को कर सकते हैं। Then यहाँ पर आपको नीचे की साइड में I accept का एक बटन मिलेगा, आपको सिंपली क्लिक कर देना है। सभी डिटेल को यहाँ पर पढ़ लेने के बाद एंड नीचे के साइड में जब आप रीड करेंगे तो बताया जाता है कि in partnership with Equitas Small Finance Bank. Then यहाँ पर आपकी अब पिन कोड अपनी इंटर करनी है, जो भी आपका पिन कोड है उसको यहाँ पर आप एंटर कर दीजिए। Then नीचे के साइड में आपको चेक का एक बटन मिलेगा, अब जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो चेक किया जाएगा कि इस पिन कोड पर इनकी सर्विस अवेलेबल है या फिर नहीं। तो यहाँ पर अभी चेक किया जा रहा है, तब तक वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस हमको देखने को मिला है। टोटल अब यहाँ पर हमको 3 स्टेप देखने को मिले हैं, जो कि सेविंग अकाउंट चेकलिस्ट का ये ऑप्शन है, जिसमें कि हमको अपनी आइडेंटिटी वेरीफाई करनी है, पर्सनल डिटेल करना है फिल, एंड उसके बाद जो हमारे अकाउंट है क्रिएट हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर चलिए हम यहाँ पर अपनी आइडेंटिटी को वेरीफाई करते हैं। तो जब आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड डिटेल इनके साथ शेयर करनी है। इसमें यहाँ पर आप आधार नंबर या फिर वर्चुअल आईडी नंबर का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपनी आधार नंबर को फिल कर दिया है। Then नीचे की साइड में यहाँ पर आपको टिक आउट मिलता है, आपको टिक आउट कर देना है। Then यहाँ पर आपको सबमिट का एक बटन मिलेगा, आपको सिंपली सबमिट के बटन पर क्लिक कर देनी है। तो यहाँ पर मैंने सबमिट कर दिया है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपके जो आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर है उस पर एक OTP send किया जाता है, तो आधार लिंक मोबाइल नंबर पर ये OTP चला जाएगा। जैसा कि मेरे को OTP receive हो गया है, मैंने यहाँ पर जो OTP है इसको फिल कर दिया है। एंड then यहाँ पर आपको नीचे की साइड में एक वेरीफाई का बटन मिलेगा, आपको सिंपली वेरीफाई के बटन पर क्लिक कर देनी है। यहाँ पर OTP जब वेरीफाई होता है तो इसमें थोड़ा बहुत टाइम लगता है, आप वेट कीजिएगा। Then यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब बताया जाता है कि your KYC is almost done and यहाँ पर हमारी name DOB means date of birth show कर दी गई है एंड एड्रेस हमारी कंप्लीट शो कर दी गई है। नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर आपको लोकेलिटी का ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट लोकेलिटी के बटन पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर कंप्लीट आ जाएगी, तो यहाँ पर अपने जो भी लोकेलिटी होगा उसको यहाँ पर आप टाइप कर लीजिएगा कुछ इस प्रकार से। एंड then नीचे के साइड में आपको कंफर्म का बटन मिलेगा, आपको सिंपली कंफर्म के बटन पर क्लिक कर देनी है। एंड यहाँ पर आप ऊपर देखेंगे तो एक ग्रीन टिक भी लग चुका है। अब यहाँ पर हमारा जो आइडेंटिटी वेरिफिकेशन है कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर हमको अपनी पर्सनल डिटेल को शेयर करना है, उसके बाद से हमारा जो अकाउंट है क्रिएट हो जाएगा सक्सेसफुली तरीके से। तो यहाँ पर जो आप पर्सनल डिटेल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी फैमिली डिटेल इनके साथ शेयर करनी है, जिसमें कि यहाँ पर आपको अपनी फादर नेम या और मदर नेम दोनों को टाइप कर देना है। तो दोनों को यहाँ पर आप एंटर कर देंगे। उसके बाद से यहाँ पर आप मैरिटल स्टेटस को सेलेक्ट करेंगे कि आप मैरिड पर्सन या फिर सिंगल हैं, तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी प्रोफेशनल डिटेल इनके साथ शेयर करनी है, जिसमें कि आपको यहाँ पर ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना है। तो आप सैलरीड पर्सन है तो सैलरीड पर क्लिक कर सकते हैं, स्टूडेंट, हाउस वाइफ या फिर काफ़ी इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आप कोई भी ऑप्शन की ओर जा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर दिया है। उसके बाद से आपको उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी एनुअल इनकम को सेलेक्ट कर देनी है। तो यहाँ पर आपकी जो भी सालाना इनकम होगी, 1 ईयर में जितनी भी आपको इनकम होती होगी, यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग इसको सेलेक्ट कर देंगे। Then यहाँ पर आपको नीचे की साइड में अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आपके यहाँ पर जो एजुकेशन है कहाँ तक कंप्लीट हुई है यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। Then नीचे की साइड में यहाँ पर आपको सेलेक्ट डेजिग्नेशन के नाम से एक ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको डॉक्टर, कंसल्ट एंड स्टूडेंट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसमें से अगर आपका ऑप्शन आ जाता है तो सेलेक्ट कर दीजिए, नहीं तो यहाँ पर आपको अदर का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर अपनी अकॉर्डिंग इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए हम यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लिए हैं। नीचे की साइड में अब आपको सिंपली एक नेक्स्ट का बटन मिलेगा, आपको नेक्स्ट कर देनी है। अब आपकी यहाँ पर कम्युनिकेशन एड्रेस शो कर दी गई है, जो भी आपके आधार कार्ड वाला एड्रेस होता है वही यहाँ पर शो कर दिया जाता है। इसको आप रीराइट कर सकते हैं, चाहे तो चेंज कर सकते हैं या फिर ऐड न्यू एड्रेस के बटन पर भी क्लिक कर सकते हैं। अभी हम इसी एड्रेस पर संतुष्ट हैं, मीन्स यहाँ पर हम इसी एड्रेस पर ही रहते हैं, आधार कार्ड वाले एड्रेस पर ही, इसलिए हम चलिए कंफर्म के बटन पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद से यहाँ पर नॉमिनी ऐड करने का ऑप्शन आ जाता है। तो अगर आपको इस अकाउंट के अंदर नॉमिनी की फैसिलिटी देनी है तो ऐड नॉमिनी के बटन पर क्लिक करेंगे, नहीं देना है अगर आपको नॉमिनी तो I will do it later के बटन पर भी जा सकते हैं, जो कि हम यहाँ पर अभी नॉमिनी नहीं देंगे, बाद में अगर देना हो तो दे देंगे। एंड उसके बाद से यहाँ पर आपको अब कंटिन्यू विदाउट नॉमिनी के नीचे की साइड में ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। नॉमिनी देना हो तो I want to add a nominee के बटन पर भी क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर कंटिन्यू विदाउट नॉमिनी वाले बटन पर ही क्लिक कर दिए हैं। अब यहाँ पर दोनों पर हमारा ग्रीन टिक लग चुका है, verify your identity and personal detail वाले ऑप्शन पर। अब यहाँ पर हमको सिंपली एक अकाउंट क्रिएट कर हो जाएगा हमारा। अब चलिए हम नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, जो कि क्रिएट अकाउंट के नाम से आपको नीचे की साइड में ब्लू कलर में ऑप्शन मिलेगा, आप उस पर क्लिक करेंगे। अब 40 to 50 second का टाइम लगेगा। चलिए हम थोड़े टाइम के लिए वेट करते हैं। तब तक अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो पर अपना कोई भी रिस्पॉन्स दे दीजिए कमेंट बॉक्स या फिर किसी भी माध्यम से। अब यहाँ पर हमारा जो अकाउंट है सक्सेसफुली तरीके से क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर हमारी कस्टमर की नेम शो कर दी गई है, अकाउंट नंबर शो कर दिया गया है, IFSC code, customer ID और जो भी हमारा होम ब्रांच है ये शो कर दिया गया है, जो कि आप इसका एक चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। यहाँ पर आपको अभी डिटेल ब्लर हुई देखने को मिल सकती है। यहाँ पर आप चाहें तो कॉपी करके कहीं पर पेस्ट भी कर सकते हैं। ध्यान में रखेंगे एक डिजिटल अकाउंट है तो जरूर से आज ये प्रूफ के लिए आप एक इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ताकि आपको बाद में यहाँ पर आपको अपनी अकाउंट नंबर या फिर जो भी डिटेल है मिल जाए आसानी तरीके से। तो यहाँ पर हमने एक इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है। आप चाहें तो इनकी niyo ऐप को भी डाउनलोड करके एंड मोबाइल बैंकिंग ऐप का यूज कर सकते हैं, जो कि इससे रिगार्डिंग आपको हमारे चैनल पर वीडियो मिल जाएगी, तो आप चाहें तो देख सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आप niyo Equitas bank में अपने लिए सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी है कैसे अकाउंट ओपन करना है, क्या इसका प्रोसीजर होता है। I hope आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। चलिए मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए एंड बाय।